सब तबला राम राम भाई सारे भाइयों ने मैं Ankush Airvoice Media channel पर तारा स्वागत है। अरे भाई जिस तरह देखने लग रहे हो परिचय मोहताज नहीं है। आजकल सारे जाना है दिल्ली में धूमा मचा रखा है, असल में ऑल ओवर इंडिया सारे जाना है भाई। prankstar mahilakra जिन्हें क्या करा भाई तुम सारे जानते होंगे, परिचय कराने की मने जरूरत है नहीं। बाकी
नहीं नहीं, फिर भी करा दो, क्या पता नहीं जाना।
नहीं करा दिया नहीं, mahilakra बोल दिया मैंने पहले ही, जो नहीं जानते होंगे भाई prankstar हैं बहुत बड़े। और <laughs>
हाँ, परिचय तो ऐसे करवा रहे हैं मतलब मैं कोई सलमान खान हूँ, यू नो व्हाट, मुझे ऑल ओवर जानते हैं भाई, सब नहीं भी देखते हैं prank.
नहीं नहीं फिर सब मारे खातर तो सब जाना है नहीं, आपने स्पेशली फील होना चाहिए, ठीक है ना।
हम्म,
तो भाई सब पहला इनका चैनल पर स्वागत कर रहा हूँ, तो राम राम जी।
राम राम जी, बिल्कुल बढ़िया गति।
और ठीक ठाक हो? अच्छा, तो मतलब पहले तो नहीं बताओ इतना युद्ध धक्का क्यों दे दिया, अंधे prank कर दिया सीधा ही, सवाल उठ गए मेरे।
prank मैंने <laughs> prank मैंने इसलिए कर दिया, देखिए आप prankster का interview लेने आ रहे हो तो पहले बनता है कि prank ले दो, क्योंकि कई बार है ना लोगों को ये रहता है कि भाई कुछ स्क्रिप्ट होता होगा, कुछ ये होता होगा, कुछ, तो पहले उनका सोच वहाँ पर मैं ख़त्म कर देती हूँ, उसके बाद interview शुरू होता है कि भाई वो यही वाला क्वेश्चन मुझसे दोबारा ना पूछ ले।
हम्म। हम्म।
<laughs>
तो फिर पाछा कर लेंदे नहीं, मेरे सवाल डाल दिया, एकदम धक्का लग गया मेरे।
ये हो सकता है क्योंकि मैंने बहुत गंदा किया। <laughs>
अरे भाई बात हम prank में देख लिया भाई किसा के हो यार, फिर भी उसके बाद interview.
मैंने बहुत मिसबिहेव किया है, बहुत मिसबिहेव किया है। शायद आप बहुत ही गलत कमेंट करोगे, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ एक prank के अकॉर्डिंग मैंने किया था।
हाँ हाँ बिल्कुल prank था भाई, मैं तो थोड़ा हाइपर भी हो गया थोड़ा, बेइज्जती खड़ी हो गई थी, हम prank में देख लियो। तो अब आ, सवाल की तरफ चलना है जी। देखो मेरा ये सवाल है, अगर आज prankstar नहीं होंगे तो आप जब क्या होंगे?
मैं टीचर होती डेफिनेटली, क्योंकि, अ, लोगों को शायद बिल्कुल भी नहीं पता होता है, क्योंकि उनको लगता है कि ये यूट्यूब पर कुछ करते हैं तो इनकी ये कुछ भी पढ़े लिखे नहीं होंगे या ऐसा कुछ भी।
जो टीचर? हम्म, हम्म।
सो लाइक मैंने सी टेट अपनी लाइफ में फाइव, पाँच बार क्लियर कर रखा है। मैं पाँच, पाँच बार क्लियर करके यहाँ बैठी हूँ।
अच्छा, लोग आप एक बार भी नहीं होंदा।
उसके बाद मैं डी एस एस बी के एग्ज़ाम में बैठी थी, 2.65 से मेरा नंबर नहीं आया था।
हम्म।
मैं बहुत रोई, बहुत रोई। फिर किसी ने मुझे टिकटॉक के बारे में बताया था, अ, टिकटॉक पे मैंने वीडियो बनाई, then वो वायरल हो गई, वहाँ से मेरी जर्नी जो थी वो शुरू हुई थी।
हम्म, स्टार्ट हुई।
हाँ जी।
अच्छा, टिकटॉक की आपने जिक्र छेड़ा कि टिकटॉक पे तो आपकी जर्नी स्टार्ट हुई, लेकिन हम जाना है आपने कि टिकटॉक पर देखा करते, लेकिन फिलहाल जाना है prank के रूप में।
हम्म। हम्म।
आपका you channel नहीं था पहले, दूसरा चैनल था और prank था, उसके साथ था शायद शिवम मलिक, कोई हेल्पिंग हैंड है, हाँ कुछ ऐसे करके है, और वो चैनल थोड़े दिन पाछे बंद भी हो गया।
हाँ, हेल्पिंग हैंड शिवम मलिक। बट ये तो मतलब बहुत छोटा टाइम था, आप लोगों ने कहाँ देख लिया वो तो उस टाइम पे इतना वीडियो वायरल भी नहीं हुई थी, मतलब कोई।
मतलब फिर तो मतलब यही तो बात है ना, जिसका interview करा हाँ तो गहरी गहराई तक जाऊँ हाँ नहीं, अगले नहीं बेरा होना चाहिए भाई हाँ देख कितना सवाल है।
हाँ, ऐसा हुआ था कि मैंने अपना जो prank चैनल शुरू किया था वो मैंने और शिवम ने साथ में किया था।
हम्म हम्म।
तो मैंने दो वीडियो डाली थी, अ, लेकिन हम कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे, हम बहुत गैप में वीडियो डालते थे, हमारी दूसरी वीडियो भी बहुत गैप में थी, पर वो चैनल भी मोनेटाइज हो गया था और मैंने फिर भी वो चैनल डिलीट कर दिया क्योंकि कुछ लोग मुझे उस टाइम ऐसे टकराए थे, वो मुझे मतलब मिसगाइड कर गए कहीं ना कहीं।
हम्म
मुझे लगता है कि मिसगाइड हो गई थी मैं कि भाई रोज़ prank आने चाहिए, रोज़ ये होना चाहिए, रोज़ वो होना चाहिए, तभी आप पॉपुलर होंगे, तभी आप ये होगे, तभी वो होगे।
हम्म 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 हम्म।
पता नहीं मैं कैसे मिसगाइड होगी, वैसे मैं होती नहीं, मैं बहुत ही चालाक लड़की हूँ।
बिल्कुल।
<laughs>
तो फिर इबे इस चैनल पे कुकर है, इस चैनल की जर्नी कितने स्टार्ट हुई, किसने मोटिवेशन दिया?
देखिए, इस चैनल की ज-, पहले ही मैंने शुरू कर दिया था, ठीक है।
हाँ हाँ।
जब मैंने फिर जब कुछ लोगों ने मुझे बताया कि नहीं नहीं ऐसे है, फिर मेरी मुलाकात कुछ लोगों से होती है जो थे आदित्य था, आदि था, अ, काया थे, इन सब से होती है।
हम्म हम्म। हम्म
तो आदि का एक बार मेरे पास फ़ोन आता है कि उनको किसी सुख, अ, सुखी D C we are one आप जानते होंगे, उनकी कॉमेडी वीडियो में एक लड़की चाहिए थी जिन्होंने उन्होंने फ़ोन किया था।
हम्म, जी जी। हम्म हम्म।
तब उन्होंने मुझे बोला था कि आप यहाँ से शुरू कर सकते हो, लेकिन मैं ऑलरेडी पहले शुरू कर चुकी थी और मिसगाइड के कारण मैंने वो चैनल छोड़कर दोबारा चैनल शुरू किया।
जी।
नहीं तो मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ थी, कोई दो वीडियो डाल के मोनेटाइज करके चैनल को छोड़ के दूसरा चैनल क्यों बनाएगा। ऑब्वियसली कुछ मिसगाइड हुआ होगा
हाँ, मिस गाइड और वो भी तगड़े वाला मिस गाइड।
बहुत।
देखो आपने नाम लिया, तीन जने के नाम लिया आपने, मेरे तो याद भी नहीं है, एक नाम याद आपके याद होगा वो भी, मतलब उनके साथ थोड़े दिन वीडियो या कुछ महीने का इसका, हम उसके बाद तो आपकी वीडियो आनी बंद होगी, लोगों ने बहुत नेगेटिव कमेंट करे, तो वो क्या रीजन था, क्या मैटर था?
<laughs> हम्म। अ, पहले तो मैं इस सवाल पे बिल्कुल जवाब नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि मैंने पहले ही बोल दिया था कि इस चीज, इस चीज़ को मत बोलना आप बार बार, क्योंकि ये चीज़ें बहुत पहले ही ओवर हो चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं। सो क्या बोलूँ, नो कमेंट बोलना चाहूँगी क्योंकि मैंने वो रीज़न अपने चैनल पे डाल दिया था कि भाई हम बिल्कुल कॉमनली बैठे थे साथ में और हमने बोला था कि हम आगे वर्क नहीं करेंगे एक दूसरे के साथ।
हम्म, हम्म। मतलब कहने का मतलब कॉन्ट्रैक्ट था वो जितना था वो हो गया।
बहुत ही म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी, is not a contract type, is a mutual understanding के साथ में बैठ के हमने बोला था कि भाई आगे हम साथ में वर्क नहीं करेंगे, that's it. और इससे, अ, मैं उम्मीद करती हूँ कि आगे ये वाले सवाल ना पूछे जाए, बाकी आप कुछ भी पूछना।
ठीक है भाई, आप वो कटाला सिस्टम नहीं कर रहा कर देंगे। बाकी इस वाल ने स्किप करा, हाँ, आप आगे चलना। हाँ, अपना पहला prank देखो वो तो शिवम आप जानो थे पहला, मतलब कोई अननोन पर्सन के साथ कब और कुकर गिरा, किसा को कोड लग गया थोड़ा नहीं लग गया, किसा के फील अंदर आ रहा था?
हाँ, जब मैंने prank किया, अ, तो इज़ लाइक ऐसे हो गया था, मतलब, अ, लड़कियों पे prank करने लग गई मैं। मतलब ऐसा होता है कि अगर आप prankstar बन रहे हो, अगर आप लड़की हो तो आपको लड़कों पे करना चाहिए और अगर आप लड़के हो तो लड़की पे करना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। लड़की हाँ हाँ।
बट मेरे को इर्द गिर्द से ऐसी चीज़ें पढ़ाई जा रही थी कि भैया ऐसे करोगे तभी तुम फेमस होगे, वैसा करोगे तब तुम फेमस होगे।
फेमस हो गए।
और मैं बोलना नहीं चाहती हूँ, मैं बिल्कुल नहीं बोलना चाहती। जो लोग मुझे मिसगाइड कर रहे थे ना, वो आज बहुत पीछे हैं, बहुत पीछे हैं।
अच्छा आप तो और वो आपने पीछे देखना चाहूँ थे।
हाँ। हाँ नहीं, वो ऑलरेडी स्टार बन चुके थे उस टाइम पे ना, उस चीज़ में लोग उन्हें जानने लग गए थे।
अच्छा जान मतलब जानने लग गए थे लोग उन्हें। ठीक ठीक।
फिर जब मैंने उनको छोड़ा पीछे ना, तो मुझे लग रहा था कि कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये हो रहा है कि भाई ये आगे कैसे निकल गई, या फिर ऐसा हो जाता है।
हम्म हम्म। मतलब इब्बे भी काटने की सोचा है, टांग पीछे करने की सोचा है।
अब तो ऐसा कुछ है नहीं। आ, मतलब आ, मैं पहले की बात बोल रही हूँ कि आ, एक बंदे ने मुझे बोला था, मतलब ऐसे ही कि ऐसे ही वीडियो नहीं बन जाती, आ, मेरी फ्रेंड को देखो, मैंने तो एक महीने में पचास हज़ार सब्सक्राइबर कर दिए, यूँ हो जाता है, वो हो जाता है, मतलब इतना बहकाया गया है चीज़ों पर।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और वो उस टाइम पे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर लेकर बैठा हुआ था और आज मैं मिलियन पहुंच गई, वो इतने पे है, सात आठ पे।
तो कहने का मतलब है, देखो आप नाम नहीं बताओगे अपन उस का वो लड़का था कोई।
अरे <laughs> मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला।
नहीं वो काफी सब्सक्राइबर लेके बैठा हुआ था। ठीक है हाँ।
हाँ, हो सकते हैं, फ्रेंड सर्कल में था।
हाँ, तो ये बात टालने की कोशिश करोगे आप, मैंने मेरा है। बाकी तो हमने देख लिया होगा भाई, अ, कोई था जो भी था, अपन नाम नहीं लेवांगे, अगले सवाल पर चलना। तो गण घरे नू भी को है कि यहाँ prank करो ना, स्क्रिप्ट करो हो, अगले ने पहला बता दो हो।
सो, मैंने, मुझे लगता है कि अभी अभी रिसेंट मैंने आपको घुसते ही prank कर दिया है, तो वो स्क्रिप्टेड था या नहीं था वो आप तो बस तो जिसकी आप गारंटी ले रहे हो वो वाला क्वेश्चन मुझसे कैसे पूछ सकते हो, मतलब कैसे हो सकता है ये?
यो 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 नहीं, वो वो अनस्क्रिप्टेड था। देखो भाई उसकी आप गारंटी ले इसका। हाँ तो मतलब तो बस देख लियो, बाकी मने लग गया नहीं था कि भाई न्यू भी बन जाओगे, मतलब हम तो जाए लिए थे क्या के, के सोचने लगे थे दिमाग में। <laughs> ठीक है नहीं, बाकी अनस्क्रिप्ट हुआ सारा सौदा, क्योंकि हमारे गला बन लिया घटना। अरे तुम prank भी देख लियो, जो भी एक दो दिन में मैडम डालने की, तुम उसमें रिएक्शन देख लियो हमारे जो भी रहेंगे। अच्छा दूसरी बात है, कोई भी ऐसा prank मतलब जिसका कर दिया बहुत ही नेगेटिव फील आ रही हो और बस नू जी कह रहा हो छोड़ना बंद कर दे, बंद कर दे मत।
जब मैं सोशल एक्सपेरिमेंट करती हूँ ना, बहुत नेगेटिव थॉट्स आते हैं, क्योंकि सोशल एक्सपेरिमेंट में जब लोगों के फेस निकल कर आते हैं ना, तो पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव ज़्यादा निकल कर आते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल
और कई बार इतना नेगेटिव निकल कर आता है कि वो क्लिप हम अपनी वीडियो में भी नहीं डाल सकते, क्योंकि अगर वो क्लिप हमने अपनी वीडियो में डाल दिया ना, तो लोगों को देखने को मिलेगा कि क्या सीरियसली इतनी गंदगी है, बट सीरियसली लोगों के दिमाग में इतनी गंदगी होती है।
बिल्कुल।
मैंने सोशल एक्सपेरिमेंट करके ये जाना है, तो सोशल एक्सपेरिमेंट करना मुझे सबसे गंदा लगता है, लेकिन डिमांड सबसे ज़्यादा उसी की आती है, तो मैं वो करती हूँ।
हम्म,
लेकिन अ, वो बहुत गंदा होता है। एक, एक रिसेंट मैंने एक वीडियो किया था जिसमें मैं प्रेग्नेंट लेडी बनी हुई थी।
हम्म, हम्म,
मैं एक अ, बहुत बहुत सारे लोग खड़े थे, बहुत सारे, और वहाँ पर मेरी एक पन्नी में ऑरेंज होते हैं और वो गिर जाते हैं, ठीक है।
हम्म,
जब मैं उसे झुकती हूँ, मैं आवाज़ भी निकालती हूँ कि मुझे दर्द हो रहा है, मैं झुक नहीं पा रही हूँ, मुझे पेन हो रहा है, बट वहाँ पर कम से कम भी 25-30 लोग खड़े थे।
और कोई भी नहीं है।
लेडी भी थी उसमें, बच्चे भी थे, you know बोल मेल भी थे, लेकिन किसी ने भी वो उठाया नहीं,
मतलब एक पर्सन ने भी कोई नहीं आ गया है।
किसी ने नहीं उठाया। ऐसा एक और हुआ था कि एक लेडी के पास मैंने जाकर कुछ हेल्प मांगी थी, उसने लिटरली, मैं बताना नहीं चाहूँगी, उसने इतनी गंदी हरकत करी थी, मैं नहीं बताना चाहती हूँ। वो क्लिप मैंने अपनी वीडियो में भी ऐड नहीं किया था।
अच्छा, मतलब लेडीज में भी इतनी नेगेटिव फीलिंग भरी हुई है।
हाँ, तो इतना गंदा कमेंट, मतलब इतना गंदा रिएक्शन दिया था उसने कि मैंने वो अपनी क्लिप अपनी वीडियो में ऐड नहीं किया था।
ऐड नहीं करे।
हाँ, तो एक्सपेरिमेंट मुझे बहुत बहुत डर लगता है।
बिल्कुल देख लो, देख लो बस सोशल एक्सपेरिमेंट मतलब वह बताए अपनी सोच बदलो भाई, थोड़ी बस सोच बदलोगे जब ये देश बदलेगा, सोच बदलोगे जब ये तारी आसपास की दुनिया बदलेगी। तो अपनी सोच बदलो भाई थोड़ी बहुत। और वह बात जैसा मैडम ने बताया, एक प्रेग्नेंट लेडी अगर ऑरेंज गिरे तो कोई तो हेल्प करो भाई। एक तो नो कोई भी नहीं उड़ा तो पच्चीस तीस खड़े तो पच्चीस तीस में तो एक तो आगे आओ और उनका मेरा देश महान करता महान हो गया भाई।
हम्म। हाँ, ये मुझे बहुत गंदा लगा उस टाइम।
हाँ तो वही बात है नहीं, महान नू को नहीं, महान अपनी जो ये है हरकत बदलोगे जब ये महान बनेगा। तो अब अगला क्वेश्चन की तरफ चलना जी, आपकी स्टडी कितनी कोई है?
हम्म। देखिए, अभी मैं पोस्ट ग्रेजुएशन करने लग रही हूँ और एक्चुअली आत्माराम कॉलेज से, तो अभी मेरे दो साल रहते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म,
uh, मेरा फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया और अभी हम्म बस इतना ही है।
बिल्कुल। तो देखो वही बात है, स्कूलिंग भी करी होगी जब आप आज आड़ आए हो, तो स्कूल टाइम में कैसा हुआ है जड़ा किसी ने किसी पर क्रश जरूर हुआ है, तो आपने भी हुआ होगा।
हम्म। <laughs> अच्छा, एक्चुअली मुझे प्यार तो बहुत टफ होता है, नहीं होता कभी भी किसी से।
हाँ। हम्म,
मतलब अभी भी मैं मान के चलूँ तो मुझे आज तक अपनी लाइफ में सिर्फ एक ही इंसान से प्यार हुआ था, और उसके अलावा नहीं, मैं बताना नहीं चाहूँगी, वो अभी है नहीं ल- आ, ना, मतलब
बताना चाहिए मतलब यहाँ नहीं है, मतलब है ही नहीं।
अभी तो दुनिया में नहीं है।
अच्छा, दुनिया नहीं जाली।
<laughs> हाँ, सो लाइक मेरे को ये उस टाइम पे लगता था कि हाँ मुझे प्यार हुआ है, उसके अलावा मुझे वो वाली फीलिंग किसी के साथ नहीं आई, इतनी अटैचमेंट कि भाई जिसके जाने से यूं लगे ना कि बस ख़त्म सा सीन।
सुना सुना दुनिया उजड़ गई।
हाँ हाँ, वो लगा था।
अच्छा, तो मतलब स्कूलिंग टाइम की घटना थी या कुकर के था?
हाँ, स्कूलिंग में थी, I was in twelfth standard that time.
अच्छा चलो, अ, वो उसका नाम नहीं बताना चाहोगे, अपन नू जरूर पूछना चाहोगे कि अ, वो अपन ने मिला था कि नहीं मिला?
<laughs> वो नहीं मिला मुझे, मुझे नहीं मिला।
हम्म।
उसके बहुत सारे प्रपोजल थे मेरे को, मतलब उसने बहुत ज़्यादा प्रपोज किया था मुझे, लेकिन मैं बिल
अच्छा, आपको प्रपोज करे प्यार भी अपना हो रहा और फिर भी मन
हाँ, लेकिन ऐसा हुआ था कि मैंने बताया नहीं था क्योंकि हमारे बोर्ड चल रहे थे लाइक ना, और उसको डॉक्टर बनना था, पीएमटी की तैयारी करनी थी, तो वो एक बिग टास्क हो जाता है और मैं किसी भी तरह से उसकी ख़राब नहीं करना चाह रही थी।
हम्म अच्छा, लाइफ खराब नहीं करना चाहिए।
तो मुझे लग रहा था कि एक बार ये ट्वेल्थ में बहुत अच्छे मार्क्स ले ले, उसके बाद मैं उसको कुछ बताऊंगी, बट I am very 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 unlucky कहते हैं जिसे, मैं बहुत ही अनलकी पर्सन रही हूँ प्यार के मामले में।
हम्म, हम्म
तो वो बताने से पहले ही लाइफ ख़त्म हो गई थी और उस दौरान तो मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मर जाऊंगी, मर जाऊंगी, ये, ये वो मेरा स्कूल टाइम था।
हम्म। अच्छा। घर क्या था बताइए आपने यह घटना मतलब?
अरे इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया, घर वालों को कैसे नहीं पता चलेगा। मैं हॉस्पिटलाइज हो चुकी थी।
अच्छा, उसके सदमे में?
या हाँ, मैं हॉस्पिटलाइज हो गई थी क्योंकि अ, कुछ खा पी नहीं रही थी, इतनी वीक हो गई कि मैं वॉशरूम में गई नहाने के लिए और मैं वहाँ पर गिर गई।
हम्म। अच्छा।
सो लाइक घर में पता चल गया था ये सब इंसिडेंट के बारे में।
मतलब
अ, तो अब क्या कर सकते थे वो।
तो किसा के रिएक्शन रहा मतलब घर क्या एक तो डांटा कर अपनी लड़की ने अकम तो स्कूल में।
जाटों में क्या रिएक्शन रहता है? जाटों में रिएक्शन रहता है भैया इतना मार मारेंगे अगर तूने दोबारा ऐसी हरकत करी तो। मतलब ऐसा रिएक्शन था उन लोगों का कि बहुत मार मारेंगे अगर तुमने ये वाली हरकत करी तो, तुम बिल्कुल स्टूपिड हो, तुम में दिमाग नहीं है, तुम में ये नहीं है, तुम में वो नहीं है, तुम अभी बच्ची हो, तुम अभी टीनेज हो, ये है फलाना है तगड़ा, बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ हुआ। और उसी टाइम पे मेरे एग्जाम भी चल रहे थे।
और फेल हो गए।
अरे यार उस टाइम पे मेरे सबसे कम मार्क्स आए थे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, सबसे कम मार्क्स आए थे, मैं सेवेंटी टू परसेंट से पास हुई थी।
अच्छा मतलब ये सेवेंटी टू भी आपने बहुत कम लग गए हैं ये छोरा खातर ने पूछ कर देखो ये बहुत घने हैं।
हाँ हो सकता है, लेकिन उस टाइम पे मेरे सबसे कम मार्क्स थे और अ, कुछ था कि ऐसे लग रहा था कि यार पता नहीं क्या ही हो गया लाइफ में, वो मेरे को याद रहती है वो जर्नी मेरे को मेरी।
बिल्कुल। चलो यह तो हो गया आपकी स्कूलिंग की, हाल फिलहाल प्रेजेंट की बात करा अपना रिलेशनशिप स्टेटस के बारे में।
हम्म। हम्म। देखिए हाल फिलहाल तो ऐसा कुछ है नहीं, बट एक लड़का है उस पर लिटिल बिट क्रश है मेरा, बट अभी वो उसका नाम नहीं बता रही, उसका नाम अ, मैं चाह रही हूँ कि अ, जल्दी ही उसका नाम रिवील करूँगी मैं, उस पर एक वीडियो भी बनाना चाहूँगी क्योंकि लोग भी जानना चाहेंगे कि वो कौन है।
हम्म। पर उसका तो नाम बता दो। हम्म। हम्म हम्म।
बट हाँ मेरा क्रश है उस पर, लेकिन अगर वो क्रश मेंटेन रहा तो पक्का सामने आएगा, अगर वो मेंटेन नहीं रहा तो नहीं आएगा।
अच्छा तो मतलब हिंट तो दे दो, यूट्यूब पर काम करे, इन्फ्लुएंसर है या आपके पड़ोस में है, कुक करके नू बता दो कड़े देखिए सिस्टम।
नहीं नहीं, वो बिल्कुल भी इन्फ्लुएंसर नहीं है। नहीं, वो इंजीनियर है और उसका खुद का बिजनेस है, तो is like इस जगह से नहीं है।
अच्छा।
मुझे डर इस बात का ही लगता है कि वो इस जगह से नहीं है।
अच्छा अच्छा इस जगह तो होना चाहिए था मतलब।
अ, मुझे लगता है कि अगर वो इस जगह से होता,
मतलब एक तो तू थिंक अब तू यूट्यूब पर काम करे है मतलब
हाँ ये हो सकता है कि कल को आगे वो मेरी वीडियोस में ना आए, <laughs> मतलब you know what, मेरी आगे चल के जर्नी है कि मैं व्लॉगिंग करूं बहुत अच्छी तरीके से और पता चले कि वो मुझे ये बोल रहा है कि भाई मेरे को इंटरेस्ट नहीं है, बट अभी तो क्रश है, इतनी बात ही क्यों कर रहे हैं हम, क्या पता।
हम्म। तो मतलब फिर मैं नहीं पूछना चाहूँगा उसने बेरा लग गया होगा अगर interview देखता होगा तो।
नहीं, उसको नहीं पता चलेगा।
अच्छा नहीं बेरा लगेगा ठीक, मतलब आपकी बात।
<laughs> मतलब वो मेरा मन में ही है और वो मन में नहीं, मतलब ये वाली बातचीत नहीं हुई कि मैं उसको पसंद करती हूँ या मेरा थोड़ा क्रश आ रहा है उसके ऊपर, ऐसा ऐसी कोई बात नहीं हुई है।
अच्छा आपकी बातचीत नहीं हुई उसके साथ? चलो तो यह बता दो अगर आपका क्रश मेंटेन रहा, आपने प्रपोज कर दिया, ठीक है हाँ होगी, तो उसी के साथ शादी करोगे या घर वाला की मर्जी था?
देखिए अगर मैंने उसके साथ बता दिया तो मेरे घर वालों को भी वो पसंद आएगा क्योंकि वो एक जाट फैमिली से ही बिलोंग करता है।
हम्म। बिल्कुल।
सो, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आएगा बट अभी क्रश है तो इसके लिए मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहती। पता चले दो दिन बाद मेरा ख़त्म हो गया फिर आप लोग बोलो कि भाई ये क्या था।
ये क्या कर दिया भाई, जब वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिया, काम कर दोगे तो हम।
हाँ।
अच्छा आप न्यू बताओ, लव मैरिज बढ़िया मानो अरेंज मैरिज बढ़िया मानो, आपकी थिंक क्या है?
देखिए मेरी थिंकिंग ऐसी है कि मेरे भाई की अरेंज हुई है वो खुश है।
हम्म। ठीक है,
आ, मेरी बुआ जी के लड़के की लव हुई है वो भी खुश है।
वो भी खुश है।
तो मुझे लगता है कि एक लाइफ पार्टनर बेहतर होना चाहिए मिलना चाहिए।
बिल्कुल।
इतने लकी आप होने चाहिए।
हम्म,
मुझे नहीं पता मैं इतनी हूँ या नहीं हूँ क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ों में बहुत ही अनलकी रहती हूँ।
बिल्कुल।
सो लाइफ पार्टनर अच्छा मिलेगा तो वैसे ही अच्छी रहेगी लाइफ।
चलो देखो आप prank करो हो अपनी लाशें तो कौन खट्टे बताओगा आप।
हम्म। मैं थोड़ा सा पी लूँ मेरे को गला।
हाँ थोड़ा नहीं ज़्यादा पियो आप,
हाँ।
पी लेंदे भाई मैडम ने, ठीक है, क्योंकि मारी तो दरवा दी थी। <laughs> नहीं पूछन तो लाग रहे हैं, नहीं मैं थोड़ा वो गाइड दे दूँ कि मारा पीने का भी नहीं करता है, ठीक है।
नहीं आप पूछ लो।
तो नेक्स्ट सवाल पावा कि आप वही बात है, मैं कहूँ था अपनी लाशिन कौन खाटी होता होगा, आप तो prank करे हो और आपका काम अपने बढ़िया लगता होगा, सौ परसेंट लगता होगा। और भी बहुत सारे हैं जो prank बना हुआ है यूट्यूब पे, तो आपने अपने तो अलग और किसके prank बढ़िया लगे?
ए वी आर आप सब जानते होंगे विनय ठाकुर मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड भी हैं मुझे उनके प्रैंक्स बहुत अच्छे लगते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी। बस एक ही बंदा।
नहीं ऐसे हैं एक दो और भी हैं अभी नाम याद नहीं आ रहा।
<laughs> हाँ मतलब एट ए टाइम याद को नहीं आंदे नहीं।
बट हाँ बट उसका मैं देख लेती हूँ उनकी हर वीडियो देखती हूँ। वैसे भी इतने कम वीडियो बनाते हैं वो तो उनकी मैं देखती हूँ।
बिल्कुल। चलो आप एक prank बनाओ हो और आज के टाइम पे prank के नाम पे बहुत वल्गरिटी फैलाई जा रही है। आप भी देखते होंगे पार्क में या और किते, अच्छा अ, घर पर लड़की बुला ले हैं, ये मतलब ये prank के टा- नाम पर क्या मतलब क्या मैटर हो रहा है कि सुबह चलो।
देखिए बिल्कुल मैं इस बात को मानती हूँ कि आजकल जो है prank के नाम पर बहुत गंदगी बहुत ही वल्गैरिटी और बहुत ही चीपनेस चीज़ें हो गई हैं।
हम्म, हम्म, जी।
इस वजह से डर लगता है खुद को भी prankstar कहने में। आप रियलिटी यही है मैंने आज तक भी कोई भी एक्सपोज वीडियो नहीं किया।
हम्म।
मैं कभी लड़कियों को बुलाकर उनकी ड्रेस को एक्सपोज करना नहीं समझती।
हम्म।
थंबनेल में कुछ गंदी बातें नहीं लिखती हूँ जिससे कि लोग अट्रैक्टिव हों।
हम्म, हम्म,
मेरे बहुत सारे prank तो ऑलमोस्ट फ्लर्ट रहते हैं और लोगों को बहुत ही हेल्दी फ्लर्ट देखना मेरे पसंद आते हैं तो मैं उसी चीज़ में खुश रहती हूँ।
जी।
मुझे नहीं आती है वल्गैरिटी करना। मैंने देखा है आजकल लोग बोलते हैं अरे थंबनेल में ये लगाओ वो लगाओ इतना गंदा गंदा लिखो ये करो वो करो।
हम्म। बिल्कुल।
अगर उससे मेरी वीडियोस पर व्यू आ भी जाता है तो मुझे वो पॉपुलैरिटी चाहिए ही नहीं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, वो काम की भी नहीं है, लोग एक दूसरी इमेज से देखेंगे।
हाँ एक दूसरी इमेज से देखेंगे और वो मतलब मेरे को जब पहली बार किसी ने बोला था कि आ, तुम आ, मेरे को किसी ने गाइड भी किया था कि तुम लेस्बियन prank करो you know what जो लड़कियां लड़कियों पे हाँ Lesbian prank करती हैं और थंबनेल पर ऐसा ऐसा लिखो।
हम्म, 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 I understand. हम्म।
तो मैंने उसको बोला था देख भाई मेरे व्यू ना आए चलेगा बट मैं ये गंदगी नहीं कर सकती हूँ।
हम्म। बिल्कुल वही बात है, छोटी पहचान बना लेंगे लेकिन एक बढ़िया पहचान। अगर भाई घर के परिवार वाले भी बैठ के देख सके, नू नहीं भाई अगर भाई टीवी सब गए में चल रहा है माई का prank है तो उठ के बच्चा चल पड़ा, वो काम नहीं है भाई।
हाँ।
मतलब पूरा परिवार बैठ के देख सके है और आप ने भी बहुत बढ़िया लगे है भाई, जब आप इन आप इनके द्वारा बैठे नहीं, आप भी नहीं बैठा। तो आपने बताया आप फ्लर्टी prank करो हो, कभी ऐसा होया है किसी के खिलाफ फ्लर्ट कर, कर रहे हो और सच में थोड़ा उसके प्रति इमोशन प्यार वाले?
हम्म। नहीं हुआ। <laughs> कभी भी नहीं हुआ।
हम्म।
बट हाँ एक टाइम ऐसा था कि एक लड़का बहुत ही स्मार्ट मिला था जब मैं एक सेक्टर ट्वेल्व में एक prank करने लग रही थी।
हम्म।
वहाँ पर एक लड़का बहुत स्मार्ट था, मैंने उसकी कैप खींची थी, एक prank करा था, कैप खींची थी, बहुत स्मार्ट था, देखने में अच्छा लग रहा था।
हम्म।
बट फिर मुझे लगा ठीक है prank किया, मैं भूल गई। मतलब कभी ऐसा नहीं हुआ कि हाँ, क्योंकि यार पाँच दस मिनट में कौन किससे प्यार करने बैठता है, कोई नहीं होता।
वो तो अट्रैक्शन लगा लो यार।
पर मेरी वीडियो में हमेशा यही होता है कि मुझे तुमसे प्यार हो गया है। <laughs> तुम मुझे बहुत अच्छे लग रहे हो।
अब वो नहीं कराएंगे तो फिर कंटेंट कितना होगा।
हाँ, वो नहीं कहूँगी तो कंटेंट कहाँ से आएगा रियली।
बिल्कुल। अच्छा एक prank देखा था शायद आपको याद हो या ना हो, एक लड़का पता नहीं साइकिल से आ रहा है, ऑफिस में जाने लग रहा था, आपने रुकवा लिया, लेट हो गया, फिर आप उसके पीछे बैठ के जा रहे हो, तो मतलब आपने धुरती ऑफिस में छोड़ के आए थे या नहीं, के सिस्टम के रहा थोड़ा?
नहीं, बिल ऐसा नहीं था। आ, पास में ही रेस्टोरेंट पड़ गया था और मैंने बोला था कि आप कॉफ़ी पीना चाहेंगे, तो बाकी मैंने उन्हें ये बता दिया था कि मैंने prank किया है उनके ऊपर, तो मैंने वो चीज़ वहीं ख़त्म कर दी थी।
हम्म।
मैंने कहा यार मैं prank कर रही थी ऐसे ऐसे करके, तो ऐसा डेट वेट का मेरा सीन था नहीं और आप ऑफिस के लिए लेट हो रहे, निकल जाओ फटाफट।
हम्म। हम्म।
तो ये सीन हुआ था।
तो उसका रिएक्शन कुछ रहा नहीं, मतलब नु गुस्से वाला कि मतलब मेरा लेट करा दिया?
मुझे लगता है जब लड़की जाकर किसी पे prank करती है ना, किसी लड़के पे, ऑनेस्टली ट्रस्ट मी, वो बोलेगा ही नहीं, वो ये बोलेगा ही नहीं कि तुमने गलत किया या ये किया, वो बड़ा खुश हो जाता है।
हम्म। पाछे तो चकी मैं सोचे जाओ देख श्याम नहीं कहोगा।
हाँ, शाम ही नहीं कहता।
हाँ तो वो देख लियो, मतलब तारे prank जो भी तुम को कमेंट करो हो उसके नीचे तारा सारा सौदा क्लियर होने लग रहा है। अच्छा एक सवाल और है, शायद आप बताना ना भी चाहो, आप एक महीने में कितना रेवेन्यू अर्न कर लो पैसे?
हम्म हम्म। पैसे? देखिए बहुत सारे लोग मुझे ये बोलते हैं कि अच्छा यूट्यूब से तुमने घर खरीद लिया, तुमने गाड़ी खरीद ली, या मेरे को पता था आपका भी यही सवाल होगा।
हम्म। हाँ, गाड़ी ले ली। हम्म।
देखिए यूट्यूब अर्निंग सोर्स है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कल तुम फुटपाथ पर थे आज तुम अंबानी बन गए हो, ये नहीं होता है।
जी। हाँ ये नहीं।
सो uh, मैं सारी चीज़ें यूट्यूब से नहीं खरीदती हूँ।
हम्म।
uh, मैं भगवान का शुक्रिया करती हूँ कि उन्होंने मुझे एक अच्छा खासी फैमिली दे रखी है, अच्छा खासा बैकग्राउंड दे रखा है, जिसकी वजह से मैं चीज़ें खरीद लेती हूँ।
जी।
और मेरे घर वाले मेरी बहुत सारी चीज़ों में इन्वेस्टमेंट देते हैं मुझे कि भाई अगर आपको ये करना है तो आप कर लीजिए बड़ी खुशी खुशी से।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये वही वाला मामला है। और मैं खाली बताना नहीं चाहती, बट फिर भी मेरा सिर्फ यूट्यूब ही एक वो नहीं है ज़रिया कमाने का, और भी बहुत सारे प्लेसेस हैं जहाँ से मैं अदर मेरे जो बिज़नेस होते हैं जिनसे मैं कमा रही होती हूँ, तो मैं उनसे भी कमाती हूँ।
जी।
तो ये ऐसा नहीं है कि मेरा यूट्यूब से ही फ्लैट बन गया, मेरी गाड़ियाँ आ रही हैं।
हम्म। अच्छा चलो देखो यू सवाल घूम गया है, लेकिन आप दोबारा इसे पाओ। हाँ आप नू ना बताओ कितने पैसे कमाओ हो एक महीने में, आप हिंट दे दो इस इतने पैसे की उससे एक गाड़ी आ जाएगी, उससे एक फ़ोन आ जाएगा, मतलब कुछ ऐसी हिंट की अगर आप या चीज़ खरीद सका।
खुले पैसे हैं क्या? हेलो एक्सक्यूज मी, खुले पैसे हैं? अगर मैं कॉइन्स ऐसे ऐसे फेंकूंगी तो इतना पैसा मैं कमा लेती हूँ।
तो वह देख लियो, बाकी वही बात है, सवाल फिर घूम गया, आप ज़्यादा पूछना भी नहीं चाहूँगे, फोर्स करना थोड़ी अच्छी बात नहीं होती है।
<laughs>
अच्छा देखो आपकी फैमिली में आपने सबसे ज़्यादा सपोर्ट कौन करा है? एक नू नहीं होया करे, देखो अपने इंडियन समाज में, भारतीय समाज में क्या हुआ है कि लड़की ने किचन ते ही, रसोई तक रखो, घर ते रखो, बाहर नहीं भेजो, अच्छा अपना सूट सलवार पहराओ, एक पर्दे में रखो, या थिंक सी है। मतलब आप prank अपना यूट्यूब पर रहे हो, पूरी दुनिया आपने देखा है, आपके परिवार वाले किसी के सपोर्ट रही?
देखिए मेरे स्टार्टिंग में जब उन्हें पता चला कि मैं prank करती हूँ, मेरे छः महीने बाद पता चला, क्योंकि हाँ नहीं मैंने बताया नहीं था।
अच्छा बताया ही नहीं था आपने, मतलब के डरते नहीं बताया कि समारेंगे के कहेंगे?
फिर मेरी एक वीडियो वायरल, हाँ पिटेंगे मुझे, सीधी बात है, घने मारेंगे, तो मैंने नहीं बताया उनको।
<laughs>
और ऐसा हुआ था कि मेरी एक वीडियो जो थी एक पुलिस वाले पे की हुई थी, मेरी बहुत ही पॉपुलर वीडियो है वो, अभी भी तीन करोड़ कुछ पे बैठे हुए हैं उसके व्यू।
हम्म,
तो वो अचानक मेरे भाई के सामने आ गए यूट्यूब खोलते समय, तो वहाँ से उन्हें पता चल गया और उस टाइम पर बहुत डांट पड़ी।
हम्म।
ये भी बोल दिया था कि अपना सामान पैक करो और लिख लो यहाँ से, क्योंकि हम ये सब पसंद नहीं करते हैं, ये नहीं करते, वो नहीं करते।
अच्छा घर वाले काटने की नौबत पा के थे।
हाँ हाँ, मतलब वो बिल्कुल इस चीज़ को पसंद नहीं करते।
हम्म। तो फिर पसंद को कराए ना धीरे धीरे, मतलब कैसे क्या बदलाव आया?
बदलाव कुछ नहीं आया, उनको लगा कि एक बार मैं उनके साथ कहीं घूमने गई हुई थी तो
अच्छा लोग सेल्फी सेल्फी उस मोमेंट ऐसा हो गया होगा।
हाँ हाँ, वो अचानक से ऐसा मूवमेंट हो गया कि सेल्फी वेल्फी लेने लग गए लोग, तो उनको लगा तब भी वो यूं यूं करने लग रहे थे।
हम्म। हाँ।
मैंने कहा यार कुछ ऐसा कुछ गलत नहीं किया है।
हाँ।
तो मेरी फैमिली बिल्कुल उस चीज़ को अभी तक भी पूरी तरह से सपोर्ट नहीं करती है, हंड्रेड परसेंट अभी भी नहीं करती है।
अच्छा फिलहाल भी बिन कर दे बंद के कहना था पीछे अपना आने लग रहे बढ़िया।
हाँ हाँ, बस ऐसा है।
अच्छा अच्छा तो कोई एक बढ़िया fan encounter moment, fan encounter moment.
एक बढ़िया Fan, देखिए वैसे तो जो भी मुझे मिलते हैं ना, मेरे लिए वो सबसे प्यारे मोमेंट होते हैं लाइफ के दिन के।
हम्म।
बट जब मैं घर से बाहर निकलती हूँ, जो मुझे सबसे पहले मिलता है ना, वो मुझे सबसे बेस्ट लगता है, क्योंकि उसके बाद तो जितने मिलते रहते हैं it's okay, but जो फर्स्ट मिलता है ना घर से बाहर निकलते ही, तो वो बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। अच्छा। हम्म। और अलग ही फीलिंग आओ, चलो हमने भी कोई जाना है।
हाँ हाँ,
अच्छा तो कोई देखो नहीं कहा रखा हाँ यू आदमी ये you fan तो मेरे ज़िंदगी भर याद रहूगा, किसी ने कुछ हटके कुछ बढ़िया स्पेशल या कुछ नेगेटिव कर दिया जो याद हो आपके?
आ, एक बार एक लड़के ने आ, क्या किया, गोल्ड की चेन मेरे घर पे पहुंचा दी, रिंग बजा के।
अच्छा।
मुझे नहीं पता चला कि उसको कैसे मेरा घर पता चला।
हम्म।
तो मेरी फैमिली बहुत ही वरीड हो गई और बहुत ही टेंशन में कि भाई अगर ऐसा किया है तो आगे क्या होगा।
हम्म।
Then uh, मेरे पास मैसेज आया कि uh, मेरे को उस टाइम पे के टी एम बड़ी पसंद थी, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में एक साल पहले, तो उसने के टी एम बुक करवा दी और वो मैसेजेस आए हुए थे मेरे पास कि आपको यहाँ से के टी एम लेकर आनी है ये वो।
हम्म। जी।
तो वो फ़ैन देखकर मैं थोड़ा डर गई थी।
अच्छा।
और एक लड़का और था, वो आ, कहाँ से आया था, वो वो लड़का कहाँ से आया था जो ट्रेन में बैठकर आया था, मथुरा वथुरा से एक लड़का था, वो आ गया रात के आ, मतलब उसको पता नहीं कैसे मेरे व्लॉग वीडियो में मेरा घर का एड्रेस मिल गया।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो घर के बाहर बैल बजाई उसने, फिर एक घर वालों ने बोला वो घर पर नहीं है। मेरे घर वाले हमेशा ही ऐसा बोलते हैं, कोई मिलने आ जाता है तो कि वो घर पर नहीं है या ये उसका घर नहीं है, ऐसे बोलते हैं।
हम्म हम्म। जी जी।
तो वो गया ही नहीं, गया नहीं, बैठा रहा बैठा रहा। तीन चार घंटे बाद जब मुझे बाहर निकल के जाना पड़ा किसी सीन की वजह से, तो वो वहीं पर बैठा हुआ था।
हम्म।
उसके बाद वो रोने धोने लग गया। मैंने उसकी एक वीडियो भी बनाकर उसमें डाली थी, फेसबुक पर डाली थी, यूट्यूब पर नहीं डाली।
यूट्यूब पर, फेसबुक पर, ठीक है। हम्म।
तो वो बहुत रो रहा था, उसको वो घर जाने के लिए भी तैयार नहीं था और वो ट्रेन पकड़ के कैसे कैसे आया था।
हम्म।
और वो जस्ट चौदह साल का बच्चा था, सिर्फ चौदह साल का था।
अच्छा। मतलब इतनी फीलिंग फैन, मतलब बहुत तगड़ा फैन लग गया मैंने।
हाँ हाँ, तो उस टाइम पे मुझे लग रहा था कि शायद हम लोगों को पुलिस केस करना पड़ेगा, अ, पुलिस बुलानी पड़ेगी, क्योंकि अ, एक चौदह साल के बच्चे को दोबारा वापस छोड़ना, वो बिना अपने घर पे बता के और आ गया।
अच्छा। हम्म हम्म।
अ, बहुत सारे लोग होते हैं, अ, होते तो वीडियो बना बुनू के बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे डालते, ये करते वो डालते फलाना डालते, पर मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था।
जी। हम्म।
फिर मैंने बाद में पुलिस कंप्लेन भी करी थी, उसकी बुलाई ये वो, मैंने वो कोई वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि मैं खुद ही बहुत ही आ, हाँ मैं डर गई थी उस दौरान।
हम्म। डर गए थे मतलब। ठीक ठीक।
तो फिर एक्चुअली वो लग बहुत लंबा रहा था, वो अपने आप को चौदह साल का बता रहा था, बट मेरे को लग रहा था ये उन्नीस बीस साल का है। वो एक लड़कपन है उसमें उन्नीस बीस साल के में, वो जो होती है ना कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा और मैं नहीं करूँगा, मैं आपके पास ही रहूँगा, ऐसा है वैसा है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल। एक चंचलता। हम्म हम्म हम्म। जी जी। अच्छा, मतलब न्यू आप पे तो रहूँगा है।
हाँ हाँ ऐसे कह रहा था।
ठीक ठीक। अच्छा चलो, अब बात चल गई है तो एक नूर बता दो, देखो झूठ ना बोलियो, अगर कोई मिलना चाहे, बहुत कट्टर फैन है तो कित के मिला है, या तो हम मीटअप कर लो या फिर नु बता दो भाई जो घना कट्टर दिल ता फैन हो मिलना चाहो कुकर मिला, कित कांटेक्ट करा।
हम्म। देखिए कांटेक्ट में आ, मेरी लिस्ट में जो मेरी टीम है, जैसे करण हो गया, एक करण राजपूत करके है, और एक संजीव हैं जो मेरे ट्रेनर हैं, ठीक है, ये एक दो लोग हैं, अगर आप इनके साथ कांटेक्ट करेंगे इंस्टाग्राम पर तो मैं आ, वो बोलते हैं, उनके थ्रू मैं कई बार लोगों से मिली भी हूँ, तो वहाँ पर पहुँचा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
मैं इतने सारे मैसेज नहीं देख पाती हूँ, I am trust करें मुझ पर कि मैं इतने मैसेज नहीं देख पाती हूँ, इसीलिए मैं, और फिर हर बार मिलना पॉसिबल भी नहीं होता।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। अच्छा एक ये और है कि आप मीटअप कद करोगे?
अम,
करोगे या नहीं करोगे?
देखिए मीटअप जैसा ना मेरे को लगा नहीं अभी तक ना, मेरे को ये वाला लगा नहीं। मेरे को कई बार ये लगता था कि मैं, मेरी उतनी पहचान होनी चाहिए कि मैं कहीं पर भी जाऊं और भीड़ लग जाए, तो वो वाला सीन अभी ऐसा नहीं हुआ।
तो भीड़ लग जा। हम्म।
अभी ऐसा तो होता है कि मैं कहीं पर भी जाती हूँ तो कोई ऐसा एरिया या जगह नहीं होती कि मैं वहाँ पे लोग मुझे ना पहचानते हो, लेकिन वो होता है ना एक बहुत तगड़े वाली भीड़, वो नहीं होती है, तो वो मीटअप जैसा सीन भी नहीं रखा मैंने कभी।
हम्म। बिल्कुल। मत नहीं फिर भी नहीं, जो देखो चौदह साल का जब तो आप शायद इस लेवल पर नहीं थे, जब भी चौदह साल का बच्चा आ गया था आपके पास, तो आज तो आपका लेवल और तगड़ा हो रहा है गणित लोगों में मीटअप। आजकल तो मतलब इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर जिनके कम फैन फॉलोइंग है वे मीटअप कर रहे हैं, आप क्यों नहीं करते? करना चाहिए।
जिस, जिस दिन मैं कहीं पे खड़ी होंगी और, अ, आस पड़ोस में बहुत, आ, तो मैं ज़रूर करूँगी।
वो तो ऑटोमेटिक मीटअप हो गया नहीं।
अभी मेरे मिलियन भी कंप्लीट हुए हैं, गोल्डन बटन भी आया है, आया है मतलब मिला नहीं अभी, आ चुका है एयरपोर्ट पे।
हम्म, हम्म। उसकी पार्टी फिर।
तो मैं सोच रही हूँ कि वहाँ पर शायद हो सकता है मैं मीटअप रखूँ, बट क्लियरली नहीं कहना चाहूँगी, नहीं रखा तो कहीं आप बोले कि ये भी नहीं किया।
अच्छा तो फिर उसकी पार्टी लोग क्या पक्की देख लियो तो कैमरे से हम कर दो पक्का दोगे तो वो देख लो भाई, पार्टी लिए बिना आप छोड़े नहीं, क्योंकि आप कॉल करके देना दे रहे इन्हें बेरा हुए prank में कह भी रखी <laughs> ठीक है नहीं।
हाँ उसकी पार्टी ज़रूर ज़रूर। <laughs> हाँ बिल्कुल, हाँ डन है।
अगले सवाल की तरफ चला आप, मतलब अपना फैमिली भी सपोर्ट करे है,
सारे आप ही पूछ लोगे, वे ही पूछेंगे।
वो देख लियो ना, रैंडम होगा, आपने पता नहीं लगेगा मतलब कैसे क्या सवाल पूछ रहे हैं। दो interview होंगे भाई आज, और वो भी देख लियो भाई कितने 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 एवरेज के होंगे भाई, कोई लिख नहीं रखा, रैंडम है, आप नहीं पता होगा रैंडम चल रहा है, कोई नहीं लिख रखा
हाँ जी बिल्कुल, हाँ लिखा होता तो मैं इतनी कहाँ बोल रही होती।
ये पहले ही देख लेंगे सवाल, ठीक है। अच्छा कोई भी ऐसा prank जिन्हें करते हुए मार पड़ी हो आपका?
<laughs> मार पड़ी हो?
हाँ।
देखो बड़ा एटीट्यूड में जवाब दूं इसका, इतनी तो किसी की हिम्मत है को नहीं।
हम्म।
और अगर वैसे जवाब दूं तो मैंने ऐसा कोई काम किया नहीं जिसमें मेरे को मार पिटे।
अच्छा ऐसा कुछ नहीं काम करा।
हम्म। मैं लड़कियों का या आंटियों का खाना बिल्कुल नहीं खाती, मैं जाके लड़कों का खाना खाती हूँ, वो बड़ी इजीली दे देते हैं। <laughs>
अबे वो, वो ज़्यादा फोर्स नहीं कराना पड़ता नहीं। अच्छा एक सवाल देखो, आप बहुत ज़्यादा हेल्प करो हो, ठीक है, अ, गरीब बंदा की भी हेल्प करो हो या वैसे भी जिनका मतलब आर्थिक स्थिति कमज़ोर है आप हेल्प करो हो, कदे आपने किसी यूट्यूबर की भी हेल्प करी है?
हाँ बिल्कुल। हम्म। आह, ये सवाल क्यों किया, मुझे उस शख्स का याद क्यों दिला दी। <laughs>
अपना काम है जी, भूली हुई यादें को ताज़ा करना।
देखिए एक बार, अ, एक यूट्यूबर था, मैंने उस टाइम पे, अ, शुरुआत करी थी यूट्यूब पर, तो मैं उससे मिली और उसकी, अ, स्थिति कुछ इतनी अच्छी नहीं थी, बैकग्राउंड भी अच्छा नहीं था और उसकी खुद की भी हालात इतने अच्छे नहीं थे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। मतलब किस फील्ड था, prank था, वेब सीरीज वाला था, क्या था मतलब?
देखिए ये मैं नहीं बोलना चाहूँगी, मैं बस इतना ही बता रही हूँ।
हम्म।
तो मैंने, मैंने उसको समझाया कि पैसा इम्पोर्टेंट होता है लाइफ में ना, आपको वो भी अर्न करना चाहिए खुद के लिए, अपनी फैमिली के लिए, सबके लिए।
हम्म।
और जब मैंने उसको समझाया, पता चला बाद में वो मेरे ही पैसे मार गया। <laughs>
आप एक वैसे मतलब क्यों करके है वो बताओ डिटेल में।
मतलब यूं भी नहीं हुआ कि हजार दो हजार, लाखों की बात है।
हाँ।
उसने मेरी लाखों की चीज़ मार ली थी, मतलब लाखों रुपए मार लिए थे।
ओ तेरी यार। हम्म।
मैंने उसको दो तीन दफ़ा बोला भी भाई मेरे पैसे लौटा दो या ये है वो है।
हम्म। हम्म।
उसके घर तक भी गए कि भाई मैंने अ, कोई भेजा कि भाई उसके घर पे जाके बोल कर आओ, तो उसकी फैमिली बोलती है हमें तो पता ही नहीं है, अ, हमें तो ऐसा कोई नॉलेज ही नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और फिर वो बोलता है कि मैं लौटा दूंगा लौटा दूंगा।
हम्म।
अ, फिर बीतते चले गए दिन और मेरी वो फितरत भी नहीं रही, मैं बार बार उसको परेशान करूँ, टोका टोकी करूँ या उसकी फैमिली, हाँ खुद ही को भी शर्मिंदा होना पड़ता है।
हम्म। टोका। आप पे शर्मिंदा होने लायक जब बार बार टोकण दा।
फिर मैंने नहीं किया, मैंने उस चीज़ को कंटिन्यू नहीं किया। मैंने सोचा कि अगर इसमें इंसानियत होगी, हाँ, तो इसको इतना तो पता होगा कि जिस इंसान ने तुम्हें कुछ सिखाया है कम से कम उसको तो मत काटो।
अपने आप दे देगा। हम्म। बिल्कुल।
अगर वो फिर भी काटता है तो मेरे को लगता है कि ऊपर वाला है, हाँ वो सब देखता है और वो जवाब देगा उसका।
हम्म। वो सब देखा है। हाँ वही बात है भाई, जब वो थप्पड़ मारा है नहीं तो आवाज़ को नहीं दर्द घना हुआ है, जब मारेगा बेरा लग जाएगा। अच्छा मैं अपने पीछे मिले हैं कि फंसे रहे हैं?
नहीं, नहीं मिले मुझे अभी तक भी।
कितनी पुरानी बात होगी?
आ, हो गए हैं उसको सात आठ महीने हो चुके हैं उस वाली बात को। फिर मैंने उस पर कभी गौर नहीं किया, मैंने छोड़ दी वो सारी चीज़ें।
बिल्कुल। ये आपके कांटेक्ट में हो कि आउट ऑफ रेंज?
मतलब नहीं, ऐसे बंदों से कोई कांटेक्ट कैसे रख सकता है। मतलब मैंने कांटेक्ट नहीं रखा, मुझे लगा चलो यार ये तो अभी दो चार लाख की बात है, पिंडा छोड़ो, ख़त्म करो।
हम्म। <laughs> सीख मिल गई।
मेरे को हाँ सीख बहुत कैडी मिल गया। मैं लाइफ में किसी की हेल्प नहीं करना चाहूँगी, मैं किसी गरीब की हेल्प कर दूंगी लेकिन किसी ऐसे इंसान की हेल्प नहीं करूँगी।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। अरे वही बात है भाई, जो देखता वो समझ भी होगा, दे दे रे पिए, ठीक है हमको।
अरे नहीं छोड़ो, मैंने कहूँ छोड़ दिया मैंने तो अपनी तरफ से, ऊपर वाला देखता है, वो जब लिकाड़ेगा ना, नहीं जब वो लिकाड़ेगा ना, बस वो लिकाड़ ले, मैंने नहीं लिकाड़ने।
<laughs> हम्म। अच्छा दान कर दिया। हम्म। हम्म। हाँ वही बात है भाई, वो जब काटन पाओ उन्होंने मेरा कित कित लिकड़ेंगे, ठीक है।
हाँ
तो भाई किसी का ना काटो जो तारी हेल्प करे है दिल तै।
हाँ, जो आपको सिखाता है ना कम से कम उसकी काट मत करो, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल। अच्छा एक सवाल और है अपना कि आप जब कई बार गाड़ी में बैठो, जो आपके साथ रहा है लड़का या को- जो मतलब ड्राइवर सीट पे बैठा रहा है, वो बोला आपके you challenge है, जब गाड़ी में बैठने दूंगा, you challenge है, न्यू करने दूंगा। एक चैलेंज था कि तना अपनी टी शर्ट काटनी है, उस पर तेरे नेगेटिव कमेंट आए, संस्कृति बिगाड़ रही है, कल्चर खराब कर दिया, ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, क्या कहना चाहोगे?
देखिए जब हम कंटेंट बनाते हैं तो क्या उसमें चीज़ें ख़राब नहीं होती?
हम्म।
कंटेंट बनाने में टी शर्ट क्या, बहुत सारे, अगर किसी अ, फिल्म में देख लो, गाड़ियाँ नहीं जलती हैं, कपड़े नहीं जलते हैं, या फिर अ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, किस किस का नाम लूँ मैं, गन नहीं चलती वो भी गलत होती है, सिगरेट नहीं पीते या ये नहीं करते, ड्रिंक नहीं करते, वो नहीं करते।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
मैं कभी सिगरेट नहीं पीती हूँ, बट मैंने अभी रिसेंट एक वीडियो बनाया था कंटेंट, जिसमें मुझे सिगरेट पीना था, हाँ पीनी पड़ी।
हम्म। पड़ी पीना पड़ी। हम्म।
तो फिर लोगों ने बोला अरे ये तो सिगरेट पीती है, ये पीती है, वो पीती है। मतलब आप लोग सोशल मीडिया पर हो, कमेंट कर रहे हो, बट आप लोगों को ये नहीं पता कि ये कंटेंट है।
हम्म, हम्म।
ये मैं थोड़ा सा हैरान हो जाती हूँ कि कैसे।
बिल्कुल। तो मतलब एक नू भी को है नहीं, देखो टी शर्ट काटने की बजाय आप वो अपना कोई शोरूम तक ले गए, वो काट लेंदे, जो आपने पहन रखी थी वो काट दी।
मैंने उसके नीचे पहन रखा था, don't worry, मैंने ऐसा नहीं है कि नीचे कुछ ड्रेस नहीं पहनी थी और मैंने वैसे ही काट दिया, ऐसा नहीं था। हाँ ऑब्वियसली वो वीडियो कोई टेन एक मिलियन गई है, इस वजह से वो इतने क्वेश्चन पुट हो रहे हैं या नेगेटिव कुछ आए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
बट मेरा किसी को भी परेशान करने का या ऐसा कोई मतलब नहीं था, वो सिर्फ एक कंटेंट था जो कि यूज़ किया गया है वीडियो में, और ये चीज़ें होती रहती हैं।
जी। हम्म, हम्म। अच्छा, मतलब वो कंटेंट जो था वो स्क्रिप्ट था या कैसे क्या था?
नहीं, ये दो दो चार जो मैंने वीडियो करी है, मेरे को पता नहीं था कि ये इतनी ज़्यादा वायरल हो जाएंगी, इन पे इतने व्यूज़ आएंगे। मैंने दो तीन करी हैं, तीनों की तीनों कोई दस मिलियन है, कोई आठ मिलियन है, तीन ही वीडियो करी हैं ऐसी और तीनों ऐसी हैं, बट वो कॉन्सेप्ट था।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। अच्छा, तो एक और वीडियो थी आपकी कि को है तने जाके इसका नंबर लेके आना है, वो भी इससे बिना बताए, तो आपने सच में नंबर लिया था उसका?
हाँ बिल्कुल लिया था, और वो मेरे लिए बहुत इजी था। मैं किसी का भी नंबर बहुत यूं निकाल लेती हूँ।
तो आप नंबर अच्छा उस इंसान ने कर दिया पाँच आप तक बैक कॉल करने की कोशिश करी?
<laughs> मैंने अपना नंबर नहीं दिया था ना, इतनी तो चालाक मैं हूँ।
सॉरी जानी बहुत हूँ भाई, देख लो।
<laughs> हाँ
नहीं मतलब जिसका भी दिया था उस पाया बोले, उन्हें सोचा ओहो छोरी का नंबर मिल गया।
हाँ, उस पर आया था, ज़रूर आया था।
ऐसे के बोला मतलब के?
फिर उसने बोला कि आपने नंबर लिया था और बोल रही थी आप, तो मेरी टीम में जिसका नंबर था उसने बताया कि देखिए ऐसे ऐसे आप पर एक prank हो गया था गलती से। तो उसने बोला it's okay,
अच्छा उसका तो मन में लड्डू फूटा वो काम हो गया, छोरी नंबर लेगी।
हो सकता है। <laughs>
तो वो देख लो तारे के लबिया घटना बना तो समझ जियो prank है, ठीक है यार भाई। ये तो भाई कितने तो हमने छोड़े नहीं, कितने हम सोचो भाई सच में नंबर ले जाए, फीलिंग ना लियो, गण खरे फीलिंग ले जाए हम। अच्छा तो कोई भी ऐसी बात मतलब जो आपके जीवन में घट गई हो, इवेंट होया हो, उस तब बहुत ही ज़्यादा डिमोटिवेट हो गए हो?
डिमोटिवेट,
हाँ, या मतलब नू लग गया हो छोड़ना यार prank प्रैंक बहुत हो लिया।
अच्छा ऐसा, देखिए ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ है।
हाँ।
डीमोटिवेट मैं तब हो जाती हूँ जब मैं कभी prank स्क्रॉल करने लग जाऊँ। You know what, कि कई बार ऐसा होता है कि भाई हम prank करते हैं तो हम देखते हैं कि भाई और किसके prank जो हैं जो अच्छे चल रहे हैं या कौन अच्छा कर रहा है।
hmm, बिल्कुल जी। हम्म, हम्म।
तो जब मैं स्क्रॉल करती हूँ और वो जो बहुत ही गंदे गंदे वीडियोस सामने आती हैं और जो एक नाम ख़राब होता है तो prank का, तो वहाँ से मैं बहुत डीमोटिवेट हो जाती हूँ।
हम्म, हम्म,
अगर मैंने उसकी वीडियो देख ली है ना स्क्रॉल करके, तो समझ लो मैं कुछ दिनों के लिए तो वीडियो करूँगी ही नहीं, ऐसी इतनी डीमोटिवेट हो जाती हूँ।
<laughs>
इसीलिए अब इस टाइम पर मैं कभी भी आ, किसी भी prank की वीडियोस नहीं देखती हूँ, क्योंकि prank की वीडियो
डिमोटिवेट हो जाओ फिर आवे नहीं, कंटिन्यूटी छूट जाएगी।
हाँ वो ख़राब हो जाती है।
अच्छा देखो आप एक लड़की हो और आप एक राय भी लेना चाहूँगा, क्या फॉलोवर गेन करने के लिए शॉर्ट्स कपड़े पहनना कितना सही मानो?
देखिए अ, मेरी सूट में बहुत सारी वीडियो हैं जो वायरल हैं।
जो वायरल है। जी।
और अगर आप लोग मुझे टिकटॉक से जैसा कि आपने बोला कि आपने मुझे टिकटॉक टिकटॉक पे मेरी मोस्टली सूट में वीडियो थी, जितनी भी वीडियो थी सारी सूट में थी, सारी वायरल थी।
जी।
और मैंने अपने इंस्टाग्राम पर भी सूट में वीडियो डाल रखी है, सारी वायरल है।
हम्म हम्म।
आपने क्या कमाया है ये आप पे डिपेंड करता है।
जी।
ऐसी बहुत सारी लड़कियां हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, नाम ले भी दूँ तो क्या फ़र्क पड़ता है। एक लड़की है नेहा करके, अ, और एक और लड़की है, पता नहीं क्या नाम है उसका, हाँ सोफिया या राइट, हाँ।
हम्म हम्म। सोफिया। सोफिया अंसारी।
तो उन लोगों की वीडियो देखकर मुझे कई बार डाउट लगता है कि क्या इनके घर वाले नहीं देख रहे हैं, या फिर क्या सीन क्या है, या पैसा इतना इम्पोर्टेंट है।
जी बिल्कुल।
कई बार मुझे लगता है उनको देखकर।
जी।
तो क्या बोल रही थी मैं, भूल गई, सॉरी।
वो आप बोल रहे थे नया सोफिया अंसारी के बारे में कि पैसा इतना इंपॉर्टेंट हो गया कि मतलब अपनी
वो तो मैंने बोल दिया। अ, किस चीज़ पे क्वेश्चन क्या था आपका?
मतलब ये क्वेश्चन था कि सो हाँ।
शॉर्ट कपड़े पहने थे, हाँ। तो मतलब, और एक लड़का है बिहारी करके, अगर आप लोगों ने भी नहीं देखा होगा तो बिहारी करके एक लड़का है, उसने बिहारी बॉय लिख रखा है अपनी प्रोफाइल पर, वो अपनी दादी के साथ वीडियो बनाता है।
बिहारी लड़का। बिहारी लड़का। हम्म हम्म
वो है 1.1 मिलियन पर, मैंने उसे फॉलो भी कर रखा है। और एक सोफिया है जो 9-10 मिलियन पर बैठी है, और एक ये नेहा है जो पाँच, अ, तीन चार मिलियन पर बैठी है।
हम्म हम्म
सो, मेरे को फ़र्क नहीं समझ में आता है। तुम लोग बोलते हो कि तुम शॉर्ट पहनते हो, नेगेटिव है, ये है वो है, तो उस लड़की के 10 मिलियन कैसे हो गए और उस बिहारी के सिर्फ 1 मिलियन कैसे हुए?
हम्म हम्म
वो उसके कंटेंट देख लो तो होश उड़ जाएंगे आपके, वो इतना अच्छा कंटेंट बनाता है।
हम्म, बिल्कुल।
तो जब आप ही फॉलो नहीं करते हो, आप में से आप जो दो लोग देख रहे हैं वही तो ना, उसके 10 मिलियन कैसे हुए?
हम्म हम्म।
क्योंकि आपने फॉलो किया है भाई, हाँ देखते हो आप।
देखो हो। बिल्कुल।
और उसके 1 मिलियन कैसे हुए जो हीरो से भी उसके साथ कांटेक्ट करने आते हैं, बहुत सारे हीरो हीरोइनों के साथ उसने कोलैब कर रखा है।
हम्म। बिल्कुल कोलैब भी करे हैं। हम्म।
और इवन that अपनी दादी, तो उसकी दादी बिहार में पटना में मेरे को लगता है सबसे मशहूर है वो।
बिल्कुल। तो आपने देखिए भाई बिहारी लड़का करके एक तो नुया करे नहीं वीडियो देख कर दो भाई बैठे तो हंगा हंसिया हुआ है, एक रियल ते भीतर तो हंसिया हुआ तो उस लड़के की भाई वीडियो देख कर वह हंसिया हुआ, मतलब एक सच्ची खुशी मिला है, बहुत बढ़िया लगा, बहुत बढ़िया कॉमेडी है। भाई बाजूगर मैडम ने बताया सोफिया अंसारी दस मिलियन तो एक करोड़ भाई एक करोड़ थोड़े को नहीं होते, बहुत हुआ है। और जो फॉलो करे हैं नहीं मैं फिर कमेंट में ज्ञान पहला है भाई नू कर दिया, शॉर्ट कर दिया, नू कर दिया, और फिर थोड़े दिन पाछा वही पैसन फॉलो करे पावा है।
हम्म। हाँ, कमेंट में ज्ञान फील देंगे बिल्कुल।
तो भाई देख लो यह सोच है ना थोड़ी बदलो।
और मैं बताना चाहूँगी जो नेगेटिव कमेंट करते हैं ना, फर्स्ट ऑफ ऑल तो पहले तो मैं बात ही नहीं करना चाहती हूँ नेगेटिव लोगों पर।
हम्म।
और जो नेगेटिव कमेंट करते हैं ना, उनकी प्रोफाइल होती है हमेशा प्राइवेट, या फिर उनके फॉलोअर्स होते हैं दस बारह।
बिल्कुल।
मैंने कभी नहीं देखा कि किसी के फॉलोअर्स बहुत अच्छे हैं और उसने मेहनत करके वो फॉलोअर्स कमाए हैं और वो जाकर किसी को गलत कमेंट कर दे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
आत्मा ही गवाही नहीं देगी हमारी ना, वो ही नहीं देगी।
हम्म। तो या तो फिर वो कोई फेक है और या फिर जो अपना ही बनकर टांग खींचने की कोशिश कर रहा है।
या राइट राइट राइट।
तो वह देख लो, ये काम छोड़ दो भाई। अगर कोई सक्सेस हुआ है तो उसने हेल्प करो भाई, ना कि उसने नीचे दबाओ। ठीक है, यह बहुत बड़ी कमजोरी है अपने उसमें हरियाणा में लगा लो।
बाकी मैंने किसी से सुना था कि नेगेटिव भी आने दो, नेगेटिव भी एक कहीं ना कहीं पॉपुलैरिटी का राज होता है।
हम्म,
तो करो यार, जिसका जी जो करता हो पसंद करन का करता हो पसंद कर लो, नेगेटिव करन का करता हो नेगेटिव कर लो, बस इतना ही कहना चाहूँगी।
बिल्कुल। तो देख लो वही बात है, ये अंगा थोड़ी को यार वीडियो देखो था मैं नानू कहते हमारी वीडियो आओ, जिसका जी करे तो आओ, वीडियो बूंदे लग तो डिसलाइक कर दो, नो थोड़ी को लाइक करो सब्सक्राइब करो तो ज़रा
ना नू तो मैं क्या करूँ भाई, लाइक करो और फॉलो करो और सब्सक्राइब करो।
नहीं मतलब या तो देखो अपनी टैग होगी, लेकिन आप अंगा खींच खींच के थोड़े ले आओ वीडियो देख तू वीडियो देख, उनका जी करे तो देखे हैं।
देखिए मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप अच्छे कॉन्सेप्ट को अच्छा करो, फॉलो करोगे तो वो आगे बढ़ेंगे, और अगर आप गलत को करोगे तो वो आगे बढ़ेंगे।
हम्म, बिल्कुल। हम्म,
तो डिपेंड आप पर करता है कि आपको किसको आगे बढ़ाना है।
बिल्कुल। अच्छा, तो अपनी प्यारी ऑडियंस ने क्या कहना चाहोगे जो mahilakra ने प्यार कर रहे हैं, दिल तक सपोर्ट कर रहे हैं?
अ, मैं ये कहना चाहूँगी कि लोगों के पहले सपोर्टर होते हैं उनकी फैमिली, पर मेरे पहले सपोर्टर हैं मेरे व्यूअर्स, क्योंकि मेरी फैमिली को तो ये पसंद ही नहीं था।
हम्म, बिल्कुल।
तो आप मेरे लिए बहुत ज़्यादा अहम हो।
बिल्कुल।
अ, आप लोगों की वजह से यहाँ बैठे हूँ और दिल से शुक्रिया करती हूँ।
हम्म,
और बस ये बोलना चाहूँगी कि इसी तरह से प्यार बनाए रखो, अ, मुझे सपोर्ट करते रहो, क्योंकि आप ही मेरी फैमिली हो।
बिल्कुल। हम्म,
और बस इतना ही है।
बिल्कुल। तो वह देख लो, अब हमने तो इन तमिल का बहुत बढ़िया लगे, ऐसा लगे इन्होंने पहले भी मिल रहे हैं, ऐसा लगे बहुत पहला था, पुरानी जान पहचान है। सर सरू में सरू में मिलकर तो बहुत बूंदा लग गया।
वो मैंने prank कर दिया ना, इसलिए क्या हुआ है।
ठीक है। <laughs> ईब देखो वही बात है, prank होने के बाद फिर बढ़िया फील होया, लग गया नहीं कि भाई पहला तो नहीं जाना थे, बहुत पुरानी जान पहचान लग गए है, नु लग गया नहीं कि दूसरे ऐसा लगना अपनापन सा है। आपने मिल गया कैसा लग गया?
देखिए मुझे मिलकर बहुत ही अच्छा लगा। और वैसे भी जो यहाँ जिंद साइड से, हरियाणा साइड से जो भी लोग आते हैं, मुझे, मुझे दिल से बहुत खुशी होती है जब वो बोलते हैं जींद, जींद से आते हैं।
देखो जिंद नहीं जी, वो जींद है। हाँ।
मैं जिंद बोल देती हूँ कई बार, मैं ऐसे वर्ड बोल देती
जिंद तो नहीं सोचा जिन्न तो नहीं आ गया वो।
हूँ, जींद, जींद।
हाँ।
सो it's like ऐसा है कि वहाँ से जब भी लोग आते हैं मेरे को बहुत पसंद है, क्योंकि मेरी जो मदर हैं वो हरियाणा से बिलोंग करती हैं, झज्जर से, तो मुझे बहुत खुशी होती है।
अच्छा अच्छा जी।
और आप आए, मुझे इस बात की भी बहुत खुशी हुई। मैं हाँ, मैंने prank कर दिया उस बात का बड़ा दुख है, मिसबिहेव किया मैंने।
नहीं नहीं, हम तो थोड़े भूल जा रहे हरियाणा वाले, जींद वाले खासी बात यह है।
फिर सही है, फिर कोई बात नहीं है।
अच्छा, जींद वाले लोग सब तो खास बात के लागे, क्यों कर बढ़िया लागे?
देखिए, मैं ये नहीं कहना चाहूँगी, आपने स्पेशली नाम ले दिया जींद का ना, बट मेरा ऐसा कुछ नहीं है कि मैं वहाँ के लोगों से बहुत मिली हूँ, जुली हूँ, ऐसा नहीं है।
हाँ स्पेशली बिल्कुल
मैंने स्पेशली हरियाणा को ये बोला है कि वहाँ के लोग बड़े सीधे सीधे सिंपल सोबर होते हैं।
बिल्कुल।
दिल्ली में क्या है ना, दिल्ली में बड़े चालाक लोग मिलते हैं।
बहुत हमने देख लिया भाई, हमारे एक घंटा घूमे भाई, हमने सारा यो चीज़ परखा भाई कौन किसा है कि मैं बताना तो नहीं चाहूँगा।
नहीं, सारे तो नहीं होते, मैं भी हूँ दिल्ली में।
नहीं हमने नहीं, आप देखो आपकी बात नहीं कर रहे, मैं बहुत जगह अंडा हूँ, इस भाई ने मेरा पीछे खड़ा अपना पाछे बताऊंगे भाई कि मैंने बहुत खराब लगे। देखो आपकी बात नहीं है,
देखिए ऐसा है कि यहाँ पर लोग थोड़े हैं चापलूस, चालाक, ये सारे, क्योंकि हाँ ये भी है, लेकिन मुझे लगता है ये हर एरिया में होता होगा, ऐसा ज़रूर थोड़ी हरियाणा में सभी हेल्प करते हैं।
अरे हेल्प कर कर राजी नहीं है देखो। हम्म। ना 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 ना, आप नहीं, आप आओ हरियाणा में जे मतलब एक हेल्प नहीं करेगा, दूसरा नहीं, तीसरा पक्का करता पाओ, गारंटी है।
तीसरा करता पाओगा ना, इसने भी, इसने नू बोला है तीसरा करता पाओ, इसने भी नू नहीं बोला कि हर एक करता पाओगा, एक दो तीन, तीनों के तीनों नहीं।
अरे तीसरा भी नहीं करता नहीं, फिर आड़ आड़ ती, नहीं आड़ तीसरा भी नहीं करता। नहीं नहीं नहीं, या तो देखो आपके कहने की बात है।
देखो तीसरा चौथा तो देखो कर दे है। देखो आपकी मेरे से टक्कर हुई नहीं, नहीं तो मैं पहले ही कर देती, आ, तो तीसरे चौथे तक तो मैं पोस्ट आने ही नहीं देती।
नहीं बात देख वही बात है भैया, पर ज़्यादा बहस नहीं करांगे, ठीक है। तब नहीं बेरा है इस चीज़ का, और मन ने तो बहुत बेरा लग गया क्योंकि मैं हैंडल लिया थोड़ा। आखिर मेरे बारे में दो लाइन की कहना चाहोगे अच्छी बूंदे जी सी भी
आ, देखिए interview ले रहे हैं तो मुझे अच्छा ही लगा और क्वेश्चन भी
नहीं नो नहीं, कैमरे पे चल रहे जो लग गया वो कहो। हाँ अच्छा अच्छा अच्छा,
अच्छा, वही तो बोल रही हूँ भाई, मैं पहली बार मिल रही हूँ और पहली बार में ही interview हो गया है ना, पहले तो फ़ोन पर ही बात हुई है।
बिल्कुल होगा, बिल्कुल
बट हाँ, आ, मैंने जैसे बोला कि बहुत ही भोले नेचर के होते हैं, क्योंकि मैंने prank किया और मैंने इतना रूडली prank किया, फिर भी इन लोगों ने बहुत ही, ये तो हो भी गया था एक टाइम पे कि भाई you know what, मेरी बेइज्जती हो रही है एंड ऐसा एंड वैसा, तो मुझे लगता है इतना तो होना भी चाहिए। और हाँ बेइज्जती घनी हो गई थी, बट मेरे को बहुत अच्छा लगा।
बिल्कुल बेइज्जती भी घनी हो गई थी बिल्कुल। तो अब देख लियो भाई, ये थे अपने गेला भाई mahilakra, जिसा भी जो भी लग गया आप लाइक करने नहीं वीडियो बूंदी लगे डिसलाइक बेशक कर दियो। अच्छा कमेंट जरूर करियो, कमेंट ते मेरा लगता रहा हमने किसा के काम करे, के चेंजिंग चाहिए तो हमने क्या अच्छा लगे के बूंदा लगे, तारे हमारा इंटरेक्शन बना रहूगा, क्योंकि तम हमारे तब अंदर रहोगे, हम तारे खातर कंटेंट लेते रहोगे। ठीक है भाई, यह चीज़ तारे दिखानी चैनल देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।